नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका संसकार हेल्थ मंत्र में आज किस कड़ी में हम बात करेंगे लॉंग से होने वाले फायदों के बारे में वैसे तो लॉंग हमारी रसोई का एक एहम हिस्सा है लेकिन आचारबाल कृष्ण जी के मताबिक लॉंग के औशधिये गुण जान कर तो आप हैरान हो जाएंगे क्योंकि दो लॉंग का प्रति दिन सेवन कई तरह के रोगों में फायदे मंद होता है तो आई ये जानते हैं लॉंग से होने वाले फायदों के बारे में दातों की समस्या में लॉंग बेहत फायदे मंद होता है इसमें एनालजेसिक कॉंपोनेंट होते हैं ये दात के आसपास की सूजन को कम करके दर्द में आराम देते हैं इसमें एंटी बैक्टरियल गुण भी होते हैं जो दातों में संक्रमन को फैलने से रोकते हैं अगर आपके दातों में दर्द है तो दर्द वाली जगह पर लॉंग रखने से दर्द में आराम मिलता है इसके अलावा प्रति दिन अगर दो लॉंग चवाते हैं तो ऐसे में दात भी मजबूत रहते हैं लॉंग में मौझूद पाचकरस पाचन क्रिया में एहम भूमी का निभाते हैं लॉंग में फाइबर की मातरा भरपूर होती है या कब्स गैस और पेट से जुड़ी कई समस्याओं को ठीक करने में मदद करता है इसके अलावा भूनी हुई लॉंग के पौडर को शेहद में मिला कर खाने से पाचन क्रिया चुस्त दुरुस्त रहती है लॉंग शरीर में कॉलेस्टरॉल और ब्लड प्रेशर को नियंतरित करती है धमनियों को लचिला बना कर धुर्दे को मजबूत करती है डाइबिटीज के मरीजों के लिए लॉंग बेहदी कारगर सिध होती है या शरीर के अंदर इंसुलीन की तरह काम करती है लॉंग में ब्लड प्रेशर को नियंतरित करने वाले गुन पाय जाते है मुग के अंदर के किसी भी बैक्टेरिया को खत्म करने में लॉंग का तेल कारगर होता है टिट्री ओयल, लॉंग और तुलसी को मिलाकर एक हर्बल मौथ वाश की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं ये नेचरल मौथ वाश मसूडों के लिए बेहदी फाइदे मंद होता है 21 दिनों तक इसका उप्योग करने से मौह में बैक्टेरिया और संक्रमन से लड़ने में मदद मिलती है लॉंग का उप्योग सिर के दर्द में बहुत ही लाबकारी माना जाता है इसका इस्तेमाल दो तरह से किया जा सकता है एक तो पहला ये कि लॉंग के पॉडर में चुटकी भर नमक मिला कर एक ग्लास दूद के साथ लेने पर सिर दर्द में आराम मिलता है वही लौंग को नारियल के तेल में भिगो कर रख दें और दर्द वाले हिस्से पर मालिश करें तो इससे सिरदर्द में आराम मिलता है मोटापा कम करने के लिए लौंग बेहत लाबकारी माना जाता है हर रोज अगर लौंग का सेवन किया जाए तो इससे शरीर में बढ़ रही चरवी को कम करने में मदद मिल सकती है साथ है अगर रात में एक गलास पानी में कुछ लौंग डाल कर छोड़ दें और सुबह उठकर उसे च्छान ले और पानी पी लें तो ऐसे में मोटापा कम करने में मदद मिलती है तो आज की इस कड़ी में आपने जाना लौंग से होने वाले फैदों के बारे में उमीद है कि हमारे ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आप और ऐसे लावप्रत वीडियो देखना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आइकोन को जरूर दबाएं ताकि हमारा हर अपडेट आप तक सबसे पहले पहुँचे नमस्कार